स्वागत है दोस्तों आपका हमारी series explore Russia with DoctorsQuery में। और आज हम यहाँ पे एक नई वीडियो में आए हैं, एक नई यूनिवर्सिटी में। ये है Samara State Medical University. आप मेरे पीछे देख रहे हैं Samara State Medical University.
इस वीडियो में हम बात करेंगे samara सिटी के बारे में and its easy accessible route. Then we will discuss about the Samara State Medical University overview, its education quality, recognition, वहाँ की रैंकिंग क्या है, वहाँ पे कितने इंडियन स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं, एफएमजी पासिंग रेशियो क्या है वहाँ का, बजट कितना रहेगा आपका अगर आप Samara State Medical University में जा रहे हैं तो। Then we will discuss about the advantages and disadvantages. उसके बाद हम बात करेंगे लास्ट में कंक्लूजन कि मेरा यहाँ पे क्या ओपिनियन है कि आपको ये यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। So let's begin.
Transportation की अगर हम बात करें तो samara लगभग मॉस्को से 1000 किलोमीटर की दूरी पे है और यहाँ पे आप बाय फ्लाइट भी आप जा सकते हैं, बाय ट्रेन भी आप जा सकते हैं, बाय बस भी आप जा सकते हैं। अगर हम फ्लाइट की बात करें तो दिल्ली से मॉस्को आपको सिक्स टू सेवन आवर्स की आपकी फ़्लाइट रहेगी, उसके बाद टू आवर्स के आगे आपकी फ़्लाइट रहेगी। टोटल जर्नी आपकी लगभग यही ट्वेल्व टू फोर्टीन आवर्स की रहेगी, जिसमें लेओवर भी इंक्लूडेड है। उसके बाद अगर आप बाय बस या बाय ट्रेन जाते हैं तो लगभग आप मान के चलिए कि अराउंड फिफ्टीन आवर्स और आपके इसमें एक्स्ट्रा लगेंगे।
तो चलिए बात करते हैं Samara State Medical University के बारे में। Samara State Medical University was established in 1919, लगभग 100 साल पुरानी ये यूनिवर्सिटी है। और अगर हम यहाँ पे रिकॉग्निशन की बात करें तो यूनिवर्सिटी रिकॉग्नाइज्ड है ECFMG से, GMC से, NMC से, कि अगर आपको वर्ल्ड में कहीं भी अगर आपको जाना है तो आपको कोई प्रॉब्लम वहाँ पे आपको फेस करने को नहीं मिलेंगी। इसके बाद अगर हम बात करते हैं रैंकिंग की, तो यूनिवर्सिटी की जो कंट्री रैंक है वो है 178 and the world rank is 5422। Ranking काफ़ी इतनी अच्छी नहीं है यूनिवर्सिटी की। अगर हम यहाँ पे बात करें इंडियन स्टूडेंट्स के बारे में तो लगभग around 200 to 300 Indian students are currently studying there. इसके बाद अगर हम बात करते हैं एफएमजी पासिंग रेशियो के बारे में तो एफएमजी पासिंग रेशियो यहाँ पे हमने 2021 का चेक किया था तो लगभग यहाँ पे 0% है। 12 स्टूडेंट्स ने एग्जाम दिया था और कोई भी स्टूडेंट पास नहीं हुआ था एफएमजी एग्जाम में। तो यहाँ से आप थोड़ा सा आपको यहाँ पे सोचने की ज़रूरत है। इसके बाद बात करते हैं हम बजट के बारे में। तो ट्यूशन फीस यहाँ पे रहेगी आपकी three lakh thirty thousand roubles per year and the hostel fees is thirty five thousand roubles per year. उसके बाद अगर जो आपका एक्सपेंस आता है मेडिकल इंश्योरेंस, मेडिकल चेकअप का, वो लगभग आपका पंद्रह हज़ार रूबल पर ईयर रहने वाला है। तो इसको अगर हम टोटल करते हैं तो तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये के करीब ये आपका बनता है पर ईयर। अगर हम इसका टोटल बजट की बात करें कि छः साल में आपका कितना बजट रहेगा, तो ये जो tuition fees, hostel fees, medical insurance, medical checkup वगैरह का जो एक्सपेंस रहेगा वो रहेगा आपका लगभग twenty two lakhs eighty thousand, plus में आपको नाइन लैक्स अब ऊपर से एक्स्ट्रा ऐड ऑन करना पड़ेगा, जिसमें आपका पर्सनल एक्सपेंस, फूड वगैरह और ट्रैवलिंग एक्सपेंस जो कि आपका वहाँ पे आएगा ही आएगा इतना एक्सपेंस। तो इसको टोटल अगर हम करते हैं तो लगभग थर्टी वन लाख एटी थाउजेंड की ये जो यूनिवर्सिटी है इसका आपका बजट रहेगा Samara State Medical University का। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे लगता है कि मुझे बजट बहुत ज़्यादा है इस यूनिवर्सिटी का। इस बजट में आपको दूसरी और, और भी ज़्यादा अच्छी यूनिवर्सिटी आपको यहाँ पे मिल जाएंगी।
तो गाइज ये था यूनिवर्सिटी के बारे में ओवरव्यू। अब बात करते हैं एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस के बारे में।
तो सबसे पहले बात करते हैं एडवांटेजेस के बारे में। एडवांटेजेस यहाँ पे जो सबसे पहले आपको मिलेगा वो मिलेगा आपको सिटी का। सिटी यहाँ पे बहुत ब्यूटीफुल सिटी है और काफ़ी बड़ी सिटी है, तो पेशेंट आउटफ्लो यहाँ पे आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। उसके बाद सेकंड पार्टी कॉन्ट्रैक्ट यूनिवर्सिटी, यहाँ भी आपको कोई इशू नहीं मिलेगा। उसके बाद अगर हम वेदर की बात करें तो वेदर भी यहाँ पे कोई इतना ज़्यादा ठंडा नहीं होता है। विंटर्स में minus ten to minus fifteen ही जाता है, इससे ज़्यादा ठंड वहाँ पे नहीं होती है, तो इतना वेदर टॉलरेबल होता है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। इसके बाद अगर हम बात करें disadvantages of Samara State Medical University के बारे में, तो यहाँ पे सबसे बड़ा डिसएडवांटेज यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एजुकेशन क्वालिटी से रिलेटेड, क्योंकि एफएमजी पासिंग रेशियो जो हमने देखा 2021 का तो वो लगभग 0% था। लगभग 12 स्टूडेंट्स ने एग्जाम दिया था और कोई भी बच्चा वहाँ पे पास नहीं हुआ था। तो यहाँ से आपको एक क्लियर आइडिया मिल जाता है कि इंडियन स्टूडेंट्स के लिए वहाँ पे एजुकेशन कैसी आपको देखने को मिलेगी। हो सकता है रशियन स्टूडेंट्स के लिए अच्छी एजुकेशन हो, बट इंडियन स्टूडेंट्स के लिए वहाँ पे आपको थोड़ा बहुत सोचने की ज़रूरत है। इसके बाद यूनिवर्सिटी की रैंकिंग वो भी इतनी अच्छी नहीं है। सेम अगर आप इस बजट में अगर दूसरी यूनिवर्सिटी अगर आप सर्च कर रहे हैं तो अगर आप कंपैरिजन करते हैं दूसरी यूनिवर्सिटी के साथ तो आपको ज़्यादा अच्छी और बेटर यूनिवर्सिटी मिल जाएगी इस बजट में और इससे ज़्यादा बेटर रैंकिंग के साथ।
तो गाइज हर वीडियो की तरह इस वीडियो में भी अब है कंक्लूजन टाइम कि मेरा क्या ओपिनियन है इस यूनिवर्सिटी के बारे में, क्या ये यूनिवर्सिटी आपको सिलेक्ट करनी चाहिए या नहीं।
तो guys Samara State Medical University के बारे में मेरा ओपिनियन है नो, कि आपको ये यूनिवर्सिटी सेलेक्ट नहीं करनी चाहिए। उसके पीछे सबसे मेन रीज़न है कि यूनिवर्सिटी की जो रैंकिंग है वो इतनी अच्छी नहीं है, तो यहाँ पे आप आइडिया लगा सकते हैं एजुकेशन क्वालिटी का। दूसरा, बजट यूनिवर्सिटी का बहुत ज़्यादा चला जाता है, लगभग 31 से 32 लाख तक की बजट की यूनिवर्सिटी है ये। इस बजट में आपको और ज़्यादा बेटर यूनिवर्सिटी मिल जाएगी। अगर हम कहीं ना कहीं इस चीज़ को थोड़ा सा नज़रअंदाज भी करें तो फिर हम देखते हैं यहाँ पे एफएमजी पासिंग रेशियो वो भी अभी तक जीरो है 2021 का, जो अभी तक का अपडेटेड जो एफएमजी पासिंग रेशियो अभी तक आया है वो लगभग जीरो है और बारह, बारह स्टूडेंट्स ने एग्जाम दिया था, उसमें से कोई भी स्टूडेंट पास नहीं हुआ था। उसके बाद अगर किसी स्टूडेंट ने एग्जाम दिया होगा या पास हुए होंगे तो बट उसका अभी तक कोई डाटा अवेलेबल नहीं है, ऑफिशियल कोई डाटा नहीं है। तो यहाँ पे आपको कंसिडर करने की ज़रूरत है, इस बजट में इससे ज़्यादा एफएमजी पासिंग रेशियो वाली यूनिवर्सिटी आपको मिल जाएगी, इससे ज़्यादा रैंकिंग वाली यूनिवर्सिटी आपको मिल जाएगी। इवन जो बजट है 32 टू 33 लैक्स तक का बजट इस यूनिवर्सिटी का जा रहा है, तो इस बजट में तो आपको बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन यूनिवर्सिटी आपको मिल जाएगी। और अगर आपको कोई भी यूनिवर्सिटी का कंपैरिजन करना है तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैं आपको क्लियरली एक्सप्लेन कर दूंगा कि कौन सी यूनिवर्सिटी आपको इस बजट में ज़्यादा बेटर ऑप्शन आपके लिए रहेगी। तो contact me on my WhatsApp number which is given in the description box. Till then bye, have a good day.